हलो एफ्रीवाण, वेलकम टो ग्लोबल ऑनलाइन, दिस इस अंकीता सूथ, पेपर वन प्रेपरिशन में आज मैं आपके लिए सबसे ज़ाधा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, दिसका नाम है टाइपस ओफ एवालुएशन, यानि कि मुल्यांकन के प्रकार, कल के लेक्चर में मैंने आपको बताया था, मुल्यांकन क्या होता है, क्यों इसको यूज किया जाता है, कैसे इसके बेनेफिट हम सभी स्टूडेंट्स और टीचर्स को होते हैं, वैसे ही आज हम टाइपस डिसकस करेंगे, जो कि एक रियल लाइफ एक्जामपल के साथ, क्लास्रूम सिचुएशन के साथ, रिलेट करके मैं आपको बताऊंगी, जो कि आपको एक्जामिनेशन में भी अच्छा स्कोर करने में बहुत हेल्प करता है, तो आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में एंट तक बने रहिएगा, आगे बनने से पहले आपको बता देना चाहती हूँ, कि एक्जाम क्वालिफाइ करने के लिए पेपर वन प्रेपरेशन पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, इसमें आप आसानी से 75 प्लस कोर कर सकते हूँ, अगर आप एक स्मार्ट प्रेपरेशन को फॉलो करते हूँ, और इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉंच किया है, जो कि एक्जामीनेशन के डिफिकल्टी लेवल और लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है, इसमें हम कंप्लीट पेपर वन के फॉल से लिए बस वीडियो लेक्चर्स आपको देते हैं, फुल से लिए बस मॉक टेस्ट में, आपको साठ से भी जादा मॉक टेस्ट मिलेंगे दोनों लेंग्वेजिस में, अगर आप लोग अटेम्ट कर लेते हुँ, तो डिफिनिटली आप लोग एक्जामीनेशन में अच्छा स्कोर कर सकते हुँ, आपको मिलते हैं, प्रिविजन में आपको बहुत हेल्प करते हैं, इसके लिए आपको सरफ एक ही बार फीस देनी है, दो हजार रुपई, एक्जाम तक ये फीस वैलिड रहेगी, ये कोर्स वैलिड रहेगा, और इसके फ्री वीडियो के अक्सेस के लिए ग्लोबर ऑलाइन आपको ज़रूर डाउनलोड कीजिए, स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है, कोर्स के ओवर्विव के बाद कॉंटेंट पर क्लिक करते ही, आप यहाँ पर देख सकते हो, सिलिबस मिल जाएगा, सेपरेटली मेरे फोल्डर्स मिल जाएगे, और यहाँ पर यूनिट वाइस फोल्डर्स है, जहाँ पर आपको थेयरी लेक्शर्स, MCQ लेक्शर्स, मॉक टेस्ट और नोट्स भी मिल जाते हैं, यह एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है, डिफिनेटली छे महीने के अंदर-अंदर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने में, यही कोर्स मदद करेगा, तो गिवन नंबर्स पर कॉंटेक्ट करके, कि आप इस कोर्स की पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो, इसी के साथ यहाँ पर देख सकते हो, कि UGCNet के लेवल के अकॉर्डिंग यह है Teaching Aptitude, यानि की Unit No.1 का Complete Syllabus, जिसमें की अभी तक यह सारा सेक्शन हम कम्प्लीट कर चुके हैं, और आज हम देखने वाले हैं Types of Evaluation, बढ़ते हैं अपने टॉपिक की और जिसमें की हम देखने वाले हैं Types of Evaluation Systems, So basically, previous lecture में भी हमने इसके बारे में थोड़ा सा डिसकस किया था, हमारे पास six types होते हैं, जिसमें से की पहला है Placement, Formative, Summative, Diagnostic, Normed Reference and Criterion Reference, यह जो 6 types के आपके पास Evaluation Systems हैं, इससे exam में question कैसे आते हैं, आपके पास एक Real Life Example दिया होगा, या फिर कोई situation भी होगी और आपको बताना होगा, कि अगर ऐसी situation आपके सामने हैं, तो उस समय पे आप लोग कौन सा Evaluation का type यूज करोगे, यहाँ पे सबसे पहले में आप लोगों को एक question दिखाती हूँ, यह question जो है, यह previous year question है, इसमें देख सकते हो आप एक formative evaluation है, summative है, criterion referenced है and norm reference evaluation की बात की गई है, and four definitions हैं, बिल्कुल basic सी line यहाँ पे दी गई है, statements दी गई है, तो आपको क्या करना है, आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे correct answer है, अब इसका answer मैं आपको नहीं बताऊंगी, इस video में यह सारे types हम discuss करेंगे, आप उसको अच्छे से समझीगा, and फिर video के end में वापस इस question पे आ करके, आप उसका answer मुझे comment करके जरूर बताऊंगे, वहीं पे मैं आपको बताऊंगी कि आपका answer correct है या incorrect है, right, so सबसे पहले बात करते हैं, placement evaluation की, यानि कि placement मुल्यांकर, placement का मतलब क्या होता है, आप लोगोंने colleges वगेरा में देखा होगा, कि college में हमारा final semester जब चलता है, तो placement होती है students की, right, ऐसा होता है न, इसका मतलब यह है कि किसी person की skills, उसके knowledge, उसके interest के हिसाब से, उनको बिलकुल right जगहा पे place करना, that is called placement evaluation, the purpose of placement evaluation is to check the aptitude of a candidate for the course or subject, whether the candidate has caliber or not, right, जैसे कि माल लीजे, यहां पे कोई accountant की post है, दूसरा यहां पे simple कुछ draft से related काम करना है, उसकी post है, तीसरी designing की post है, so जो person में skills होगी कि वो designing अच्छी कर सकता है, हम उसको यहां पे place करेंगे, that is called placement evaluation, right, so जो student हमें लगेगा, जो हमें लगेगा कि यह teaching में अच्छा जा सकता है, तो हम उसको यही suggest करेंगे, कि आप teaching में आगे अपना career बनाईए, जिनको नहीं पता knowledge बहुत है designing का, लेकिन वो नहीं कर सकते, तो उसको हम उस जगा पे place करेंगे, that is called placement evaluation, it determines the knowledge and skills the students possesses, which are necessary at the beginning of instruction in a given subject area, ठीक है, तो यह चात्रों के ज्यान और कौशल को निर्धारित करता है, जो किसी दिये गए विशिक शित्र में, शिक्षा की शुरुवात में आवश्यक है, यानि कि किसी भी course में जब आप जाते हो, कहीं बे भी आप जाते हो, कोई भी skill आप सीखने जा रहे हो, तो सबसे पहले, वो शुरू हो, उससे पहले ये चीज़ें आपको बता दी जाती है, right, that is called placement evaluation, अब next type है, जो कि most important है, previous question में भी अमने ये देखा था है, हर साली से question आता ही है, किसी ना किसी सीरीज में, ये है formative evaluation, यानि कि रजनात्मक मुल्यांकर, so formative evaluation को internal evaluation भी बोला जाता है, इसको आप लोग note कर लीजिएगा, एक statement यही है, जो कि exam में पूछी जाती है, formative evaluation is also known as internal evaluation, it is a method for judging the worth of a program, while the program activities are in progress, simple language में मैं आपको बताती हूँ, जैसे मैं आभी आपको पढ़ा रही हूँ, ठीके अभी आपकी एक class चल रही है, इस class के बीच में हमेशा क्या होता है, मैं आप लोगों को कुछ MCQs देती हूँ, जिसके आंसर में आप लोगों को बोलती हूँ, कि आप मुझे कॉमेंट करके बताईए, यह है formative evaluation, जनरली यह तो online की example था, offline की बात करें, जैसे कि आप लोग school में जब पढ़ते हूँगे, तो teacher ने आज कोई एक topic करवा दिया, topic में मालीचिया भी तक teacher ने सरफ introduction दी, उसके बाद teacher ने क्या किया, आप से पूछ लिया कि इस introduction को जो भी मैंने बताया, simple language में explain करो, ठीक है, that is called formative evaluation, या फिर class के end में teacher किसी एक student से पूछेंगे, कि आज हमने class में क्या पढ़ा, उसको फटा-फट से एक summary के रूप में, फटा-फट से उसको short में बता दो, यह होता है formative evaluation, इससे क्या पता चलता है, इससे teacher को साथ-साथ में ही, एक teacher एक student को evaluate करते हैं, इसमें एक teacher को साथ-साथ में ही पता चलता रहता है, कि एक student अच्छे से समझ पा रहा है, या नहीं समझ पा रहा है, इससे यह भी फाइदा होता है, कि अगर एक teacher को लगता है कि अपना teaching style उनको change करना है यह student का interest इस तरह से नहीं मैं gain कर पा रही हूँ वो चीजें change करनी है तो इस तरह का evaluation यह सब चीजेंच करने में एक teacher की और एक student की बहुत help करता है So, इस तरह का method हमेशा process पर focus करता है This evaluation provides the student with feedback regarding his or her success or failure in attaining the instructional objective इसमें एक student को पूरा अधिकार होता है कि वो judge कर सके, वो feedback दे सके जैसे अभी हम पढ़ रहे है ठीके माल लीजे यह offline class चल रही है तो एक student को पूरा अधिकार होता है कि वो teacher को बता सकते हैं कि आज का lecture हमें समझ नहीं आया आप अपना पढ़ाने का तरीका change कीजिए या फिर एक student एक teacher को यह बोल सकता है कि नहीं यह topic ही हमें समझ नहीं आया आप इसको कल फिर repeat कीजिए तो यह सब होता है formative evaluation में कि साथ के साथ ही हम हरे चीज़ को evaluate कर सकते हैं तो I hope यह आप लोगों का concept बिलकुल clear है formative evaluation में इसके अलावा कुछ भी exam में नहीं पूछा जाता तो जो भी मैंने screen पर लिखा है जो भी मैंने extra information आपको दी है real life examples के साथ I hope वो सब आपने note कर ली होंगी और इसके अलावा कुछ नहीं आएगा exam में यह मैं आपको guarantee देती हो अब यह जो question है यह भी एक previous year question है इसमें देखते हैं क्या पूछा गया है in order to monitor students progress and to modify teaching accordingly the best method of evaluation is students की progress को monitor करना यानि कि उनके निगरानी रखना and teacher की teaching को modify करना यानि कि change करना students के according time के according chapter के according किसी भी चीज़ के according एक teaching में modification लाना इसके लिए कौन सा evaluation का method best होता है ठीक है options इस तरह से given थे आपको पता ही होगा कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं हम कर रहे हैं formative evaluation के बारे में बात that is रचनात्मक मुल्यांकन right so I hope यहां तक आप लोग बिलकुल समझ चुके हो formative evaluation को निर्मानात्मक मुल्यांकन भी बोला जाता है and रचनात्मक मुल्यांकन भी बोला जाता है अब यहां पे next जो की type है summative evaluation यह भी एक बहुत important type है मैंने बताया आज की पूरी ही वीडियो बहुत important है so summative evaluation also called external evaluation summative and formative दोनों साथ में काम करते हैं इस तरह से आप याद रखिए ठीक है external evaluation बोला जाता है external का मतलब क्या हो गया बाहर ठीक है internal का मतलब था अंदर यानि की class में course के साथ-साथ अंदर के अंदर ही हम evaluation करते हैं अब यह external evaluation आ गया यानि की बाहर आ गया तो इसका एक example है जैसे की हमारे final exams होते है पूरा एक course हो गया पूरा एक semester हो गया उसके बाद एक ही बार students को evaluate किया जाएगा उनके score के basis पे चाहे उनोंने class में daily कुछ भी किया हो आए हो नहीं आए हो attendance मतलब attentive हो या नहीं हो कोई मैटर नहीं करती है चीजें बस final जो एक बार evaluation होबा उसी के basis पे students को judge किया जाता है तो summative को external evaluation बोला जाता है and this evaluation is a method of judging the worth of a program at the end of the program activity बिलकुल end में final exam याद रख लो बहुत easily ही समझ जाओगे the focus is on the outcome कि final हमारा result क्या आया है यह important है daily चाहे class में कोई student अच्छा perform करता हो नहीं करता हो अच्छे से response करता हो नहीं करता हो वो important नहीं है final result important है क्योंकि बहुत से बच्चे क्या होते हैं कि class में जो teacher daily question पूछते हो उनको नहीं आते बिलकुल zero रहते हैं वो लेकिन जो final exams होते हैं उसके लिए वो इतनी अच्छे से तयारी करते हैं कि वो top भी कर सकते हैं right this is called summative evaluation it determines the extent to which objectives of instruction have been achieved and is used for assigning course grades and summative evaluation में generally क्या किया जाता है इसमें oral reports होती है projects होते हैं term papers होते हैं जो final term होते हैं teacher made achievement test होते हैं and it shows how good or how satisfactory the student is in accomplishment of the objective of instruction right so I hope summative evaluation आप समझ चुके हो daily basis पे कुछ नहीं होता daily students कुछ भी करें बस final जो outcome है final जो result है वही बताएगा कि क्या overall result रहा है अब यहाँ पर difference देख सकते हो formative and summative में आप लोग occurs during the learning process class के बीच में occurs at the end of the learning process इसी तरह की statements exam में दी होती हैं आपको बताना है कि कौन सी formative है कौन से summative है next है allows teachers and students to pivot their strategies provide a final evaluation यानि कि इसमें क्या होता है teacher और student दोनों को ही एक chance मिलता है कि वो अपनी strategy को change करे और बहतर बनाए लेकिन इसमें final evaluation last में ही होती है कि concept का कितना knowledge है identify areas for improvement chances होते हैं कि improve कर सकें वो session के end तक gives opportunity for students to implement feedback high stakes testing that often involves ranking of the students इसमें final ranking के basis पे ही हर एक चीज़ प्रजेंट की जाती है so I hope यहां तक clear है concept जरूर अगर कोई doubt है तो comment अभी कर दीजिए उसके बाद फिर next topic पे जाएगा अभी तक अगर सब कुछ clear है तो मुझे comment कीजिए यह question भी previous year question है जिसमें formative का ही एक definition है इसमें पूछा गया था कि formative evaluation tends to accelerate the pace of learning and इसका reason बताया गया था as against summative evaluation formative evaluation is highly reliable इसमें बोला गया है कि summative के comparison में formative evaluation जो है वो highly reliable होती है यानि कि अत्यदिक विश्वस्निय होती है इसमें पूछा गया था कौन सी statement true है कौन सी false है तो right answer आपके सामने है कि statement A is true but इसका जो reason है वो false बताया गया है ठीके इसकी assertion बिलकुल true है दावा बिलकुल सही किया गया है लेकिन इसका कारण जो है वो गलत है next है diagnostic evaluation diagnose करना किसी चीज़ का solution यहाँ पे हम नहीं देते हैं बस उस चीज़ को diagnose करते हैं अब जैसे मालीजे मैं किसी डॉक्टर के पास गई डॉक्टर ने कोई बिमारी वहाँ पे ढूंड दी मेरी body में that is called diagnose उन्होंने डाइग्नॉस किया वहाँ पे लेकिन उन्होंने उसका इलाज नहीं किया अभी तक the diagnostic evaluation goes a step further and tries to provide an explanation for the possible cause of the problem जादा से जादा डॉक्टर ये बिता सकते हैं कि ये problem क्यों होई है मुझे लेकिन वो उसी time immediate solution नहीं देंगे diagnostic tests are thus more comprehensive and detailed so detailed and comprehensive exam में इस statement पूछी जाती है कि कौन सा type evaluation का जो की जादा comprehensive and जिसमें detail में चीज़ें बताई चाती है तो आपको बस answer select करना है diagnostic evaluation that is निदानिक मुल्यांकर ठीक है अब यहाँ पे most important type है normed reference and उसके बाद आता है criterion reference तो normed reference की बात करें norm का मतलब मैंने आपको गल भी बताया था rules कोई मान दंड यहाँ पे create कर दिया गया है normed reference test compare a student's performance against the performance of their peers यानि कि norm reference में क्या होता है एक rule बना दिया जाता है जिसमें कि एक person की performance एक person की capabilities उसका talent बाकी के students के साथ compare किया जाता है ठीक है जैसे generally school में यह चीज़ें बहुत बोली जाती होगी आपने भी सुना होगा यह रहता था कि देखो आपके साथ वाला friend बहुत intelligent है आप क्यों नहीं पड़ते यह क्या होगा norm reference devaluation हो गया एक student को उसके साथ वाले दूसरे के साथ compare किया जाता है आप लोग अगर कहीं job करते हो तो वहाँ पे आपके performance को भी बहुत बार इस तरह से evaluate किया जा रहा होगा that is called norm reference ठीक है it makes comparisons between the individuals यह statement याद रखनी है कि जहां पे भी एक person का दूसरे के साथ comparison हो रहा है that is norm reference this type of test results are compared to the results of a similar group of people and testers are ranked in relation relation to other testers वही चीज़े हैं जो मैंने बताई test then compare the learner's performance उसी साथ compare किया जाएका किसी भी basis पे comparison हो सकता है and to develop a norm reference test the test developers select a statistically relevant group of individuals and administer the test items ठीक है तो यहां पे किसी भी basis पे जैसे अब यह लड़की अलग से है यहां पे इसको हो सकता है कि इनके final score के basis पे compare किया गया हो या फिर ऐसा हो सकता है कि यह बाकी के सारे बहुत अच्छे dancers है यह लड़की अच्छा dance नहीं कर पाती तो इस basis पे उनको compare किया गया हो कोई भी matter हो सकता है comparison का तो अब बात करते हैं criterion reference की इसमें देखो अब यहां पे confusion थोड़ा सा कई बार create हो जाता है तो मैं फिर सर repeat करती हूँ यहां पे norm reference में किसी भी चीज़ को ले करके compare किया जा सकता है लेकिन criterion reference में क्या होता है एक मान दंड एक criteria set कर दिया जाता है अब जैसे माली जी मैंने criteria set कर दिया कि जो भी अच्छे dancers है वो इस row में आ जाए तो एक मैंने एक criteria set कर दिया यहां फिर मैं यह बोल सकती हूँ जिस भी student का score 80 plus है out of 100 80 plus जिसने भी score किया है वो इस row में आ जाए ठीके यहां फिर उनको मैं scholarship देने वाली हूँ तो यह criteria select कर दिया criterion reference test measure test takers performance compare to a specific set of standards और criteria यहां पे किसी दूसरे के साथ उसको compare नहीं किया जाता बस एक मानदंड set कर दिया जाता है अब उस मानदंड को satisfy करने के लिए चाहे एक student हो चाहे 50 हो चाहे 500 हो हमने बस वो मानदंड set कर दिया ठीके हमने जैसे कि एक example मैं बताती हूँ अब जैसे माली जी student को मैंने बोला कि अगर आप 80% score करोगे या फिर मैंने student को इस तरह से बोल दिया कि अगर आपके classmate से जादा score करोगे तो आपको मैं class monitor बना दूँगी इसका मतलब क्या हुआ मैंने इस लड़की को बोला कि ये लड़के के साथ मैं आपको compare कर रही हो कि अगर से जादा number लेकर के आगई तो मैं class monitor बना दूँगी नहीं लेकर आई तो दूसरी condition satisfy होगी लेकिन criterion reference के case में क्या होता है मैंने ये condition रखी थी कि 100 out of 100 जितने भी students लेकर आएंगे वो सब active रहेंगे वो सब class monitor हो जाएंगे वो सब को मैं scholarship दूँगी उसमें फिर चाहे एक student आए चाहे पचास आए चाहे एक भी नाए ये कोई issue नहीं होता ठीक है so criterion reference test can compare the testers performance to an objective standard here the test results are compared to a set of standards or criteria and testers are ranked in relation to body of testers tested knowledge so simple सी language में मैंने जो चीज़े आपको बताई है आप सरफ उनी को याद रखिए इसी के साथ यहाँ पर एक question है जसमें की continuous and comprehensive evaluation की बात की गई है इस तरह का question जनरली पूछा तो नहीं जाता फिर भी आप इसको एक बार देख लीजिए so continuous and comprehensive से related कुछ statements दी है हमें बताना है कौन सी correct है so b c and d continuous and comprehensive यह दो types नहीं है यह एक ही type है दोनों नाम ही ऐसा इसका so यह क्या करता है marks को grade से इसने convert कर दिया it evaluates every aspect of the student हर एक aspect को यहाँ पर evaluate किया जाता है ऐसा नहीं है कि एक student अगर math में अच्छा है and music में नहीं अच्छा है तो बस उसको बोला जाएगा कि आप तो बिकार हो आप बस math करो music छोड़ दो ऐसा नहीं है हर एक चीज को equal level पर रखके यहाँ पर हर एक aspect को compare किया जाता है evaluate किया जाता है it helps in reducing examination phobia इससे क्या होता है students को साथ-साथ में evaluate किया जाता है उनको बताया जाता है कि आपको क्या-क्या changes करने हैं इससे जो final exam का phobia होता है पर इक्षा का जो भय होता है वो कम करने में students को मदद मिलती है ठीक है तो यह था आज का video जिसमें कि हमने types of evaluation system को detail में discuss किया अब यह है question वापस हम उस पे आ गए यहाँ पे देखो formative summative criterion norm reference सब हमने कर लिए अब आप बताओगे इसका right answer क्या है एक बार list में definition देख लेते हैं percentile rank and standard score are used for reporting standards indicative of mastery the attention of using is to identify scope and potential for improvement कहां भी improvement की जा सकती है अगर यह भी आपको पता है तो भी आप answer दे सकते हो बहुत easy है its intention is to judge learning standards कि learning का क्या standard है वो judge करने के इसको use किया जाता है तो कुछ-कुछ keywords है जैसे statement में keyword यह है इस statement में keyword यह mastery है इस वाली statement में यह बताया गया है कि एक percentile rank है मैंने भी last के दो example में आपको बताया कि एक commandant हमने set कर दिया है तो यह अगर keywords आपको याद है तो यह answer आप फड़ा-फड़ दे सकते हो पेपर 1 की साथ-साथ पेपर 2 preparation पर भी focus कीजेगा exam oriented way में complete study material हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें आपको full syllabus notes और MCQs मिलेंगे इसमें आपको previous year questions most repeated questions और expected questions हम देते हैं जिसमें से as it is questions हर बार exam में पूछे चाते हैं यह study material ना सिरफ exam qualify करने में आपको मदद करता है वलकि इसके बाद interview को qualify करने में भी आपको बहुत help करेगा so subjects के list आपके सामने है इसमें से अपना paper to subject select कीजिए and given whatsapp numbers पर contact करके आप इसको आज ही join कर सकते हो इसके लिए आपको सिरफ एक ही बार फीस देनी है 12.20 रुपए and मैं आपको surety देती हूँ कि जब तक exam clear नहीं हो जाता interview clear नहीं हो जाता तब तक आप इसका benefit उठा सकते हो so thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best